हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। तो weekly current affair session में आपका स्वागत है। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट की हो या फिर सेंटर की हो, हर एग्जाम के लिए Current Affairs बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत हेल्पफुल है। आजकल वैसे भी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं, Current Affairs questions पूछे ही जाते हैं कोई भी एग्जाम हो, और इवन बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी में पूछे जाते हैं Current Affairs, ठीक है। तो इसीलिए मैं weekly current affair monthly भी लेकर आ रही हूँ, टॉपिक वाइज भी ला रही हूँ, आप लोग के लिए पूरा भरपूर पैकेज लेकर आ रही हूँ। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। So the first question is, India will be the part of mega air combat exercise Pitch Black to be held in which country? Bharat किस देश में आयोजित होने वाले mega air combat exercise Pitch Black, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा, कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग मिलेगा आपको। पिच ब्लैक का हिस्सा होगा, ठीक है, तो ये होगा अपना ऑस्ट्रेलिया। तो भारत ऑस्ट्रेलिया में आयोजित, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हो रहा है, ये ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हो रहा है पिच ब्लैक, उसका हिस्सा लेने वाला है, ठीक है। थोड़ा देखते हैं इसके बारे में हम। तो इस बार कौन-कौन सी जो कंट्रीज हैं वो इंक्लूडेड हैं, पार्टिसिपेंट्स बोल सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, इंडिया है। देखिए अगर इंडिया है तो अपने में इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। तो पिच ब्लैक में इंडिया भी भाग ले रहा है। फ्रांस है, जर्मनी है, इंडोनेशिया है, जापान है, मलेशिया है, नीदरलैंड है, न्यूजीलैंड है, फिलीपींस है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया है, सिंगापुर है, थाईलैंड है, यूएई है, यूके है एंड यूएस है, ठीक है। तो ये ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हो रहा है। Current Affairs का क्वेश्चन है तो ऑस्ट्रेलिया से पूछा जा सकता है ये कैपिटल कौन चल रही है, कैनबेरा चल रही है, करेंसी ऑस्ट्रेलियन डॉलर है, प्राइम मिनिस्टर अभी हाल में स्कॉट मॉरिसन चल रहे हैं, नेशनल स्पोर्ट यहाँ का अमेरिकन ऑस्ट्रेलियन रूल्स फुटबॉल है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन रूल फुटबॉल यहाँ का नेशनल स्पोर्ट है। तो देखिए मैं इसीलिए लेकर आती हूँ कंट्रीज़ के बारे में ऐसी डिटेल में, क्योंकि अगर Current Affairs में कोई भी कंट्री का नाम उछाला गया है, उछाला इन this sense कोई भी नाम आया हुआ है लाइमलाइट पे, जैसे ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है ये पिच ब्लैक, तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में पूछा जा सकता है कि कौन हाल में ही प्राइम मिनिस्टर चल रहे हैं, मेन तो यही पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी तो देखिए जैसे आरआरबी के पेपर्स में या फिर ग्रुप डी वगैरह के पेपर्स में पूछे जा सकते हैं कैपिटल, करेंसी, स्पोर्ट्स वगैरह के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in August 2022 who has been appointed as the Central Vigilance Commissioner? August 2022 में सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सुरेश एन पटेल को। और सेंट्रल विजिलेंस कमीशन क्या, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टू एड्रेस गवर्नमेंटल करप्शन, जो भी करप्शन हो रहा है उसको एड्रेस करना है, ठीक है। तो C V C, C V C central vigilance commissioner के जो अपॉइंट हुए हैं कमिश्नर हमारे सुरेश एन पटेल जी हुए हैं। थोड़ा इसके बारे में हम देखते हैं। फॉर्म कब हुई थी? फरवरी 1964 को हुई थी फॉर्मेशन। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? टू एड्रेस गवर्नमेंटल करप्शन, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर। इसके फर्स्ट एग्जीक्यूटिव कौन रहे वो भी देख लेते हैं हम। नित्तूर नित्तूर श्रीनिवासा राव जी रहे हैं, ठीक है। और इनको कौन अपॉइंट करता है? इनको प्रेसिडेंट, अपने इंडिया का प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, ठीक है। अभी फिलहाल में कौन है? सुरेश एन पटेल जी नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है, who has been taken over the chairman and managing director of Oil India Limited in August 2022? अगस्त 2022 में किसने ऑयल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक के रूप में पदभार संभाला है? तो ये अपने रंजीत रथ ने, ठीक है, अपने रंजीत रथ ओ I L के एम डी सी एम डी नियुक्त हुए हैं, ठीक। नेक्स्ट है, what is the rank of India in the latest man ODI team ranking release in July 2022? अभी हाल में ही रैंकिंग हुई थी ओडीआई टीम में, तो उसमें ये पूछ रहे हैं कि इंडिया की मेंस की रैंकिंग कौन से नंबर पे है? तो इंडिया की मेंस की रैंकिंग अपनी थर्ड नंबर पे है, ठीक है, थर्ड नंबर पे है। फर्स्ट में चल रहे हैं New Zealand, then England, then India, then Pakistan, ठीक है। मैं टॉप टेन का बता रही हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक है। ये इंग्लैंड है, देन इंडिया, देन पाकिस्तान, फिर है ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, फिर है बांग्लादेश, फिर है श्रीलंका, फिर है वेस्ट इंडीज, फिर है अफगानिस्तान। ये टॉप टेन है, तो इंडिया का रैंक थर्ड है, ठीक। तो देखिए न्यूजीलैंड अपने टॉप पर है, फिर इंग्लैंड है अपना, फिर थर्ड नंबर पे इंडिया है और फोर्थ नंबर पे अपना पाकिस्तान है। टॉप टेन तो मैंने बता ही दिया, टॉप फोर जाना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, who is the author of book title Beyond the Misty Veil Temple Tale of Uttarakhand? Beyond the Misty Veil Temple Tales of Uttarakhand के लेखक कौन है पूछ रखा है। ये आराधना जौहरी जी हैं, ठीक है। अब देखिए अपना जो उत्तराखंड है नॉर्थ में है, वो मंदिरों के लिए ही फेमस है, ठीक है। वहाँ देवों की भूमि ही कहा जाता है, इसीलिए देवों की भूमि, क्योंकि वहाँ सारे मंदिर हैं, टेम्पल है, टूरिस्ट प्लेस है, ठीक है। इसीलिए Beyond the Misty Veil Temple Tale of Uttarakhand बनाई गई है, जो कि आराधना जौहरी ने लिखी है, ठीक। और इसको अभी जो अपना इनवेल किया था अपने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी ने किया था, ठीक है। जौहरी ने अपनी पुस्तक में उत्तराखंड के कई मंदिरों के बारे में बात की, उनके इतिहास के बारे में बात करी है कि कैसा इनका इतिहास रहा है, कितना अच्छे मंदिर हैं, कहाँ पर है, पूरा डिटेल में बता रखा है, ठीक है, सारा आउटलाइंस दे रखा है हिस्ट्री का। नेक्स्ट है, which institute has bagged the Sardar Patel Outstanding ICAR Institute Award 2021 in July 2022? जुलाई 2022 में किस संस्थान ने सरदार पटेल उत्कृष्ट आईसीएआर संस्थान पुरस्कार 2021 प्राप्त किया है? अपने the National Academy of Agriculture Research Management, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी ने, ठीक।
नेक्स्ट है अपना Which country has won gold medal in men table tennis at 2022 Commonwealth Games in Birmingham on 2 August 2022? 2 अगस्त 2022 को बर्मिंघम में 2022 राष्ट्रीय खेलों में पुरुषों की टेनिस टेबल स्पर्धा में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, तो अभी कॉमनवेल्थ गेम चल रहे हैं, ठीक है, मैं लेकर आती रहती हूँ इसमें, अभी मैंने एक शॉर्ट में भी लेकर आई थी, बाकी जो मेरे टेलीग्राम में है, इसका टेलीग्राम पेज है, उसमें भी मैं बिल्कुल लेकर आ रही हूँ, ठीक है, नई नई स्टोरी लेकर आ रही हूँ, उसमें मैं डालती रहती हूँ, उसमें मैं पोस्ट अपने जो भी जीता हुआ होता है, जिसने नहीं फॉलो किया उसको भी जाके फॉलो करिए, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर अभी हम बता रहे हैं और इसके बारे में पूरी एक डिटेल में वीडियो लाऊंगी मैं जल्दी ही। फिलहाल अभी हम इतना बता देते हैं कि पुरुषों की टेबल टेनिस में गोल्ड किसने जीता है, ठीक है, तो गोल्ड जीतने वाला अपना इंडिया है, महान इंडिया है अपना, ठीक। भारत ने फाइनल में सिंगापुर को हराया है, किसको हराया ये जानना भी जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट है, to commemorate the victory of India arm forces which battle point at Drass in Kargil has been name as Gun Hill. भारतीय सशस्त्र बलों की जीत का जश्न मनाने के लिए कारगिल के द्रास में किस युद्ध पॉइंट पे गन हिल नाम दिया गया है? ठीक है, point one five one four zero, five one four zero. भारतीय सशस्त्र बलों इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की जीत का जश्न मनाने के लिए कारगिल के द्रास में 5140 पॉइंट को गन हिल नाम दिया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा देखते हैं इसके बारे में। भारतीय सशस्त्र बलों की जीत का जश्न मनाने के लिए ऑपरेशन विजय में गनर्स के सर्वोच्च बलिदान को श्रद्धांजलि देने के लिए कारगिल में द्रास में पॉइंट फाइव वन फोर जीरो को गन हिल का नाम दिया है। भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा पॉइंट फाइव वन फोर जीरो पर कब्जा करना 1999 के कारगिल युद्ध के जल्दी पूरा होने का एक प्रमुख कारक था, ठीक। 26 जुलाई 1999 को भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय में जीत की घोषणा करी। अब देखो, अगर ऑपरेशन विजय से है ये point five one four zero Gun Hill, ठीक है, ये अगर ऑपरेशन विजय से रिलेटेड है तो पूछ सकते हैं कब हुआ था, 26 जुलाई 1999 में हुआ था। नेक्स्ट है, which country has won the 2022 UEFA European women football championship in August 2022? अगस्त 2022 में किस देश ने 2022 यूईएफए यूरोपीय महिला फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है? अगर हम यूईएफए की बात करें तो यह है union of European football association, ठीक है, इसके बारे में हम देखेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि किसने जीता है महिला फुटबॉल चैंपियनशिप, ठीक, तो ये अपने इंग्लैंड ने जीती है।
थोड़ा देखते हैं इसके बारे में। इंग्लैंड ने जुलाई 2022 को लंदन के वेम्बली स्टेडियम में 2022 यूईएफए यूरोपियन महिला फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है, जो कि लंदन में हुआ था। ठीक है, तो उसमें कौन जीता है? महिला फुटबॉल टीम, यूरोपियन महिला फुटबॉल टीम जीती है। फाइनल में इंग्लैंड ने जर्मनी को हराया और ये थर्टीन्थ एडिशन था जो इस बार 2022 में हुआ था। अगर हम Union of European Football Association की बात करें, फाउंड 15 जून 1954 को हुआ था, हेडक्वार्टर न्योन स्विट्जरलैंड में है, प्रेसिडेंट अलेक्जेंडर सेफेरिन है और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इसकी फीफा है, फुटबॉल से रिलेटेड। ठीक, नेक्स्ट है which edition of Vietnam India bilateral exercise X Winbax 2022 began on 1 August 2022 at Chandi Mandir. एक अगस्त 2022 को चंडी मंदिर में वियतनाम भारत द्विपक्षीय सेना अभ्यास एक्स विनबैक्स 2022 का कौन सा संस्करण शुरू हुआ है? थर्ड संस्करण। ठीक है, तो वियतनाम भारत बाइलेटरल मतलब दो चल रही है, दो कंट्रीज चल रही हैं। तो यहाँ पर बात हो रही है वियतनाम भारत की जो द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास का तीसरा संस्करण विनबैक्स 2022 1 से 20 अगस्त 2022 तक हरियाणा के चंडी मंदिर में आयोजित किया गया है। ठीक है, चंडी मंदिर कहाँ है? हरियाणा में। ठीक है, अभी अगस्त में चल रहा है। ठीक, और थीम क्या है देख लीजिए, employment and deployment of an engineer company and a medical team as a part of United Nation contingent for peace keeping operation. एक इंजीनियर कंपनी और एक मेडिकल टीम का रोजगार और तैनाती है रक्षा शांति रक्षा अभियानों के लिए संयुक्त राष्ट्र दल का हिस्सा। ये पूरा थीम है। ठीक, कहीं पर नोट डाउन जरूर कर लेना। ठीक, और ये जो अपनी एक्सरसाइज चल रही है ये भारत और वियतनाम के बीच द्विपक्षीय संबंधों को और ज़्यादा मजबूत करने वाली है। नेक्स्ट है अपना Pacific Dragon ballistic missile defence exercise, a biennial drill held between three major countries. Which country is not a part of this exercise? Pacific Dragon ballistic missile रक्षा अभ्यास तीन प्रमुख देशों के बीच आयोजित एक द्विवार्षिक अभ्यास है। कौन सा देश इस अभ्यास का हिस्सा नहीं है? तो तीन कह रहे तीन कंट्री इंक्लूडेड है पैसिफिक ड्रैगन बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा अभ्यास में। ठीक है, वो है यूनाइटेड स्टेट, जापान और साउथ कोरिया। तो फिलीपींस नहीं है, पूछ रखा है कौन हिस्सा नहीं है, फिलीपींस नहीं है। ठीक, दक्षिण कोरिया, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, जापान की सेना के बीच द्विवार्षिक प्रशांत ड्रैगन बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा अभ्यास हवाई के तट पर आयोजित किया जा रहा है। ठीक, नेक्स्ट है अपना which of the following state government has decided to carve out seven new district in the state to simplify administrative operation. निम्न में से किस राज्य की सरकार ने प्रशासनिक कार्यों को आसान बनाने के लिए राज्य में सात नए जिलों का बनाने का फैसला किया है?
तो अपने वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल की सरकार ने प्रशासनिक कार्य, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑपरेशंस हैं जितने भी, उनको आसान बनाने के लिए राज्य में सात नए जिलों बनाने का फैसला लिया है कि काम बढ़ जाएगा तो इजी हो जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क, ठीक है। पहले बंगाल में तेईस जिले थे, अब जो बढ़कर तीस हो गए, तेईस से तीस, सात नए बढ़े हैं, प्लस सेवन हुए हैं। छह नए जिले का नाम है सुंदरबन, इछेमती, राणाघाट, विष्णुपुर, जंगीपुर, बहरामपुर। देखो ऐसे पूछा जा सकता है, इनका नाम दे दिया जाएगा, इनमें से किसी चार का नाम दे दिया जाएगा और किसी अदर डिस्ट्रिक्ट का नाम दे दिया जाएगा, बोलेंगे कि इनमें से कौन नहीं है, तो इसीलिए सारे डिस्ट्रिक्ट का नाम जानना जरूरी है, ठीक है। बसीरघाट क्षेत्र में एक और जिला बनेगा, तो सात नए बनने वाले हैं, नाम देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर हम वेस्ट बंगाल की बात करें तो पूरी लिस्ट है कि कितनी लोकसभा सीट चल रही हैं, बयालीस, राज्यसभा सीट है यहाँ सोलह, क्योंकि वेस्ट बंगाल में अभी नया कुछ कार्य हो रहा है Current Affairs में तो पूछा जा सकता है। स्टेट एनिमल है फिशिंग कैट, स्टेट बर्ड है white throated kingfisher, national park है Buxa tiger reserve, Gorumara national park, Jaldapara Jaldapara national park, Neora valley national park, Singalila national park, Sundarban national park, ये सारे इनके फेमस नेशनल पार्क हैं यहाँ के, ठीक। नेक्स्ट है which state regain first place in 2021 with the nation longest house session at 61 days. किस राज्य ने इकसठ दिनों के देश के सबसे लंबे सदन सत्र के साथ 2021 में फिर से पहला स्थान हासिल किया है? अपने केरला ने, ठीक है, केरला ने। तो केरला ने क्या किया, इकसठ दिनों, इकसठ दिनों के देश के सबसे लंबे पार्लियामेंट जो हुआ था, हाउस सेशन हुआ था, सदन सत्र हुआ था, उसका पहला स्थान हासिल कर लिया है, सबसे लंबा, ठीक है। तो PRS legislative research think tank, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है, 2021 के लिए राज्य विधानसभा के संचालन पर शोध प्रकाशित किया है। कर्नाटक दूसरे स्थान पर आया है, तमिलनाडु और उड़ीसा का भी स्थान है, ठीक। नेक्स्ट है which Indian lifter has won the gold medal in the men 67 KG category at the ongoing Commonwealth Game 2022 in Birmingham. किस भारतीय भारोत्तोलक ने बर्मिंघम में चल रहे राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पुरुषों के 67 किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीता है? ठीक, तो जेरेमी लाल रिंगुना ने। भारत के जेरेमी ने 2022 के जो कॉमनवेल्थ गेम हो रहे थे उसमें पुरुषों की 67 केजी कैटेगरी देख लीजिए, 67 केजी में वेट लिफ्टिंग में भारोत्तोलन में स्वर्ण लेकर आ गए हैं अपने जेरेमी, ठीक। उन्होंने कुल 300 ग्राम भार उठाया है, ठीक। बाकी हम अगर देखें तो मीराबाई चानू ने स्वर्ण पदक जीतने के बाद राष्ट्रमंडल खेलों में भारत का यह दूसरा स्वर्ण पदक है। चानू ने महिलाओं के 49 किग्रा वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। पुरुषों के 73 किग्रा फाइनल में अंचिता सुली ने देश का तीसरा स्वर्ण पदक जीता।
नेक्स्ट है which Formula One racing driver has won the Hungarian F one Grand Prix in July 2022? जुलाई 2022 में किस फॉर्मूला वन रेसिंग ड्राइवर ने Hungarian F one grand prix जीता है? ठीक, तो ये जीता है अपने मैक्स विटस्टिपन ने। मैक्स विटस्टिपन ने Hungarian F one grand prix में वन रेसिंग ड्राइवर जीता है। Next question is the fourth edition of India and dash joint military exercise Al Najah 4 will take place in Mahajan Field firing ranges in the Rajasthan from August 1 to 13 2022. Bharat का चौथा संस्करण और संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नजहा फोर राजस्थान में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में 1 अगस्त से 13 अगस्त 2022 तक होगा। ठीक है, कहाँ होगा ये पूछ रखा है, ओमान में। ठीक है, ओमान, इंडिया और ओमान के बीच में। भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व 18 मैकेनाइज इन्फेंट्री बटालियन के सैनिक करेंगे। कौन सैनिक करेंगे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो इंडिया और ओमान के बीच में ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हो रहा है अल नजाह फोर में, भारत का कौन रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, इस अभ्यास का पिछला संस्करण मार्च 2019 में मस्कट में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है who has become India youngest athlete to participate in the ongoing 2022 Commonwealth Games in Birmingham. Birmingham में चल रहे 2022 राष्ट्रीय मंडल में भारत की सबसे कम उम्र की एथलीट कौन बन रही है? अपनी अनाहत सिंह जी सबसे कम उम्र की एथलीट बन रही हैं भारत से। 14 वर्ष की है मात्र ये, ठीक है, 14 वर्ष की सबसे कम उम्र की एथलीट अनाहत सिंह भाग ले रही हैं इस बार 2022 के कॉमनवेल्थ गेम में। 2022 एशियाई जूनियर स्क्वैश में जीत के बाद उन्हें भारतीय टीम के लिए चुना गया था। ठीक है, स्क्वैश से रिलेटेड है, कौन से खेल से रिलेटेड है ये भी पूछ सकते हैं अनाहत सिंह को। अभी तो पूछा कौन सी छोटी उम्र की है, तो ये भी पूछ सकते हैं कौन से खेल से रिलेटेड है। अनाहत ने सी डब्ल्यू जी 2022 में अपने प्रतिनिधित्व जेडा रॉस को हराकर अपना पहला मैच जीता है। 2022 राष्ट्रीय खेल वर्तमान में इंग्लैंड के बर्मिंघम में अलेक्जेंडर स्टेडियम में हो रहा है। कहाँ हो रहा है? इंग्लैंड में हो रहा है। ठीक है, और पेरी the bull इसका मैस्कॉट है। ऑफिशियल मैस्कॉट क्या है? Perry the bull. मैं पूरी डिटेल में इसके छोटे छोटे डिटेल्स आपको देती हुई जा रही हूँ, किसने जीता, कौन जीता, किसमें जीता। सपोज करो जैसे अभी स्क्वैश में है, कौन जूनियर में जीता, कौन वेट लिफ्टिंग में जीता। ठीक है, अब इसका ये बता दे रहे हैं कहाँ पर हो रहा है, इंग्लैंड में हो रहा है। पेरी the bull इसका ऑफिशियल मैस्कॉट है। पुरुष, अ, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह और शटलर पीवी सिंधु ने इसका ध्वज, भारत के ध्वजवाहक बने थे वो इस बार के 2022 के, ठीक है, उद्घाटन के। नेक्स्ट है Mirabai Chanu has won the first gold medal for India at CWG 2022। Mirabai Chanu participated in which of the following category? Mirabai Chanu ने CWG 2022 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक जीता है। मीराबाई चानू ने किस श्रेणी में जीता है? इसलिए मैं कहती हूँ श्रेणी जानना बहुत जरूरी है। 49 केजी में, अभी मैंने बताया था प्रीवियस क्वेश्चन में कि मीराबाई चानू ने भी जीता है गोल्ड मेडल और 49 केजी में जीता है। ठीक है, राष्ट्रीय खेल 2022 में भारत तोला सेकोम मीराबाई चानू ने जो अपने बर्मिंघम में इंग्लैंड में हो रहा है उसमें 49 केजी में पहला स्वर्ण पदक जीत लिया है, ठीक है। चानू ने कुल 201 किलोग्राम भार उठाया। भारत की बिंघारानी सोरोखैबम ने भी महिलाओं के 55 किलोग्राम भारोत्तोलन वर्ग में रजत पदक जीता है। अपनी मीराबाई चानू गोल्ड लेकर आई, ठीक है, और बिंदिया रानी जी अपनी रजत लेकर आई। युवा भारोत्तोलन में संकेत सरगर ने पुरुषों के 55 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता है। इसी बीच भारोत्तोलक गुरु राजा पुजारी ने राष्ट्रमंडल खेलों में इकसठ किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता। बहुत ही चल रहे हैं ये दोनों भी, ठीक है, संकेत और गुरु राजा जी। संकेत तो रजत लेकर आए, गुरु राजा जी अपने कांस्य लेकर आए, संकेत लेकर आए अपने 55 में और गुरु राजा लेकर आए 61 केजी में, ठीक। पूरी लिस्ट है, कहीं पर नोट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट लेते हुए चलो इसका, ठीक है, जरूर करना ये काम। भारतीय जूडो का सुशील देवी लिकामा बाम ने महिला जूडो में 48 किग्रा फाइनल में रजत पदक जीता, जबकि पुरुष वर्ग में विजय कुमार यादव ने 60 किग्रा में कांस्य पदक जीता है। सुशीला ने 48 में रजत, विजय कुमार ने 60 में अपना ब्रॉन्ज, ठीक। नेक्स्ट है अपना मुख्यमंत्री Mahatari Nyay Rath was launch by CM of which of the following state. मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा शुरू किया गया था? छत्तीसगढ़। देखते हैं क्या है ये। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जुलाई 2022 को राज्य की महिलाओं को उनके संवैधानिक अधिकारों और कानूनों के बारे में जागरूक करने के लिए मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ को हरी झंडी दिखाई। अब देखो, न्याय रथ से लग रहा है कि न्याय से रिलेटेड कुछ होगा, है नहीं? अगर आप ऐसे भी रिलेट कर सकते हो, मुख्यमंत्री महतारी, महतारी अगर आपको समझ में नहीं आया तो न्याय रथ देख लीजिए, न्याय से रिलेटेड है तो इसका मतलब ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, लॉज, इनकी अवेयरनेस के लिए कुछ चल रहा है। अब ये अवेयरनेस मोस्टली किस पे? वुमेन्स, ठीक। यह लघु फिल्मों के माध्यम से लोगों को महिलाओं के अधिकारों के बारे में जानने के लिए पूरे राज्य का भ्रमण करेगा, पूरी जानकारी देते हुए पूरे राज्य का भ्रमण करते हुए लोगों को बताएगा, ठीक है। और छोटी-छोटी जो शॉर्ट फिल्म होती हैं वैसे दर्शाएगा। नेक्स्ट है अपना which state has become the first state to launch semiconductor policy in July 2022। कौन सा राज्य जुलाई 2022 में सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है? ठीक है, तो वो बन गया है अपना गुजरात। इसके साथ ही गुजरात सेमीकंडक्टर पॉलिसी रखने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। यह नई नीति सेमीकंडक्टर निर्माण के लिए कई तरह के प्रोत्साहन और सब्सिडी प्रदान करती है, ठीक है। इस नीति की घोषणा गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेश पटेल ने करी थी, भूपेंद्र पटेल जी ने की थी।
अगर हम गुजरात का देखें, देखो इससे हमें पता भी चलता है कौन सीएम चल रहा है, कौन कैपिटल चल रही है वहाँ के अभी, कौन गवर्नर चल रहे हैं। जैसे कैपिटल है गांधीनगर, गवर्नर आचार्य देवव्रत जी, चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र भाई पटेल जी, फॉर्मेशन है वन मई नाइनटीन सिक्सटी। और साथ में जिसने मेरी सीएम एंड गवर्नर की वीडियो नहीं देखी, समझो उन्होंने कुछ नहीं देखी, क्योंकि मैं सारे स्टेट के सीएम गवर्नर की ऐसी डिटेल में लिस्ट लेकर आई थी विद ट्रिक्स के साथ। मुझे नहीं लगता ऐसी ट्रिक आपको किसी ने बताई होगी या कहीं मिली होगी। बहुत ही अच्छी। अगर अभी आपने वो ट्रिक देखी होती ना गुजरात की, तो आप नीचे मुझे कमेंट तुरंत करते कि ये चल रहे हैं इनके चीफ मिनिस्टर और गवर्नर, ठीक। या फिर करो जल्दी से, क्या ट्रिक बताई मैंने, मुझे भी पता चलना चाहिए, इससे मोटिवेशन मिलेगा मुझे भी, मैं ऐसी वीडियोस और लाऊंगी आप लोग के लिए, ठीक है। मुझे पता चलेगा कि आप लोग देख रहे हैं, इंटरेस्ट ले रहे हैं करके। नेक्स्ट है which country has launch gold coin to tackle the soaring inflation in July 2022। जुलाई 2022 में बढ़ती मुद्रास्फीति से निपटने के लिए किस देश ने सोने के सिक्के लॉन्च किए हैं? जिम्बाब्वे ने, ठीक है, जिम्बाब्वे ने किए हैं। देश में बढ़ती महंगाई से निपटने के लिए जिम्बाब्वे के केंद्रीय बैंक ने सोने के सिक्के लॉन्च किए हैं। सिक्कों को मोसी ओ तुनिया कहा जाता है, जो स्थानीय टोंगो भाषा में विक्टोरिया फॉल्स को संबोधित करता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? मोसी ओ तुनिया। और ये किसको, अ, सम, वो करता है, डिनोट करता है, रेफर करता है विक्टोरिया फॉल्स को, ठीक है। सिक्कों को तरल संपत्ति का दर्जा मिलेगा ताकि उन्हें आसानी से नकदी में परिवर्तित किया जा सके और स्थानीय और राष्ट्रीय स्तर पे व्यापार किया जा सके, ठीक। लॉन्च के समय एक सिक्के की कीमत one eight two four dollar थी। अब जिम्बाब्वे ने इतना बड़ा कार्य किया है देश की आर्थिक व्यवस्था को देख के, तो पूछ सकते हैं, जैसे कैपिटल है Harare, currency United State dollar है, प्रेसिडेंट इमरसन मैंगोवा चल रहे हैं यहाँ के, ठीक। नेक्स्ट है which Formula One driver has announce his retirement from Formula One in July 2022। किस फार्मूला वन ड्राइवर ने जुलाई 2022 में फार्मूला वन से अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा करी है? तो अपने सेबेस्टियन वेटल ने, ठीक है, सेबेस्टियन, अ, वेटल ने अपना रिटायरमेंट घोषणा कर ली है फार्मूला वन ड्राइवर से। ये पूरी लिस्ट है जो इस बार के 2022 के एफ वन रेस विनर्स हैं उनकी पूरी लिस्ट है। चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कहीं पे नोट डाउन कर लो, मैंने थोड़ी देर के लिए पॉज किया हुआ है, ठीक। नेक्स्ट है who has receive the India Council for Cultural Relationship ICCR distinguished Indologist award for 2021। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद, ठीक, डिस्टिंग्विश इंडोलॉजिस्ट फॉर, अ, 2021 भारत का पुरस्कार किसे मिला, ठीक है। अब है अपने कैनेडियन विद्वान, ये कैनेडियन विद्वान है जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को 2021 के लिए भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के प्रतिष्ठित इंडोलॉजिस्ट सम्मानित किया गया।
जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को। ठीक है, थोड़ा देखते हैं इसके बारे में। यह पुरस्कार आर्मस्ट्रॉन्ग को भारत के इतिहास और संस्कृति के अध्ययन में उनके उत्कृष्ट योगदान के सम्मान में दिया गया था, गया है मतलब अभी यह यह पुरस्कार 2015 में स्थापित किया गया था। आईसीसीआर की स्थापना 1950 में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ने करी थी और इस बार जेफरी आर्मस्ट्रॉन्ग को मिला है क्योंकि उन्होंने भारत के इतिहास, संस्कृति इसके बारे में बहुत ही अच्छा उत्कृष्ट योगदान दिया। Next question is, among the following which has been unveiled as the official slogan for 2024 Paris Olympic? निम्नलिखित में से 2024 पेरिस ओलंपिक के अधिकारी नारे के रूप में किसे अनावरण किया है? तो जो 2024 में होने वाला है वो 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 के बीच में होने वाला है। तो उसका अनावरण करेंगे गेम्स वाइड ओपन। ठीक है, गेम्स वाइड ओपन। नेक्स्ट है, which brand has replaced Paytm as the BCCI title sponsor for all international and domestic cricket matches in July 2022? जुलाई 2022 में सभी अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू क्रिकेट मैचों के लिए बीसीसीआई के टाइटल प्रायोजक के रूप में पेटीएम की जगह किस ब्रांड ने ले लिया? मास्टर कार्ड ने। मास्टर कार्ड ने बीसीसीआई द्वारा आयोजित सभी अंतर्राष्ट्रीय जितने भी इंटरनेशनल और डोमेस्टिक क्रिकेट मैच हैं उसके पेटीएम को रिप्लेस करके अपना जगह बना लिया है। अगर हम मास्टर कार्ड की बात करें तो हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में है और ये अपना सबसे पहले कब फाउंड हुआ था? 16 दिसंबर 1966 को हुआ था। ठीक है, हेडक्वार्टर मैंने बता दिया न्यूयॉर्क में है इसका। ठीक है, इसके सीईओ अभी कौन चल रहे हैं? माइकल मेबैच चल रहे हैं और चेयरमैन अजय बंगा। ठीक है, मास्टर कार्ड, क्योंकि अगर मास्टर कार्ड स्पॉन्सर बन गया है सबसे बड़ी बीसीसीआई टीम का, तो पूछ सकते हैं कि मास्टर कार्ड का कौन कौन क्या क्या है। अब थोड़ा हम जरा अभी के जितने भी क्रिकेट से रिलेटेड Current Affairs के बारे में थोड़ा हम देख लेते हैं, क्योंकि अभी तक तो सारे मैंने इस बार की weekly Current Affairs बता दिया। बाकी इस वीक में क्या स्पोर्ट्स में चल रहा है वो क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, क्योंकि स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। जैसे है इंग्लैंड में लीचेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम भारत के महान क्रिकेटर सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ठीक है, तो इंग्लैंड का जो लीसेस्टर ग्राउंड था उसका सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है। वहीं वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर दिनेश रामदीन और लैंडल सिमंस ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। इंग्लैंड के ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने जुलाई 2022 को घोषणा करी कि वह ओडीआई से संन्यास लेंगे। ठीक है, इंग्लैंड के हैं वो बेन स्टोक्स। वहीं भारत के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय, इन्होंने भी ओडीआई में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले भारतीय बन गए हैं, वो पहले भारतीय बन गए हैं। ठीक है, तो ये सारे वन लाइनर थे स्पोर्ट्स के और सारा weekly मैंने Current Affairs बहुत ही डिटेल में बहुत एक्सप्रेशन के साथ बता दिया गया है। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा, बहुत हेल्पफुल लगा होगा। ऐसी ही वीडियो जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो जरूर लाइक करना, मुझे भी पता चलेगा आपको पसंद आई। मैं ऐसी वीडियो और लेते हुए आऊँगी। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।